आगरा में खाद्य विभाग और राशन डीलरों की चल रही कालाबाजारी को लेकर जिला कलेक्ट्रेट पर लोक जनशक्ति पार्टी के नेताओं ने डीएम के नाम ज्ञापन सौंपा और गरीबों के हक के राशन को मारने का काम कर रहे राशन डीलरों पर कार्रवाई करने की मांग की।
राशन डीलरों के द्वारा राशन कार्ड धारकों को समय से राशन न देने और आधा राशन देने की शिकायत लेकर लोक जनशक्ति पार्टी के नेता गुरुवार को जिला कलेक्ट्रेट पर एकत्रित हुए और कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए डीएम को ज्ञापन सौंपा। खाद्य विभाग और जिला पूर्ति विभाग के अधिकारियों की मिलीभगत से राशन डीलरों के हौसले बुलंद हो रहे हैं। यह कहना था लोक जनशक्ति पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष तेजवीर सिंह राणा का। उन्होंने बताया कि राशन कार्ड के मानक के आधार पर तीन किलो गेहूँ और दो किलो चावल प्रति यूनिट लिया जाता है, लेकिन यह सब ना देकर राशन डीलर कालाबाजारी कर रहे हैं और गरीबों के हक के राशन को डकार रहे हैं।
अ, मैं यहाँ पर अपने साथियों के साथ एक ज्ञापन देने के लिए आया हूँ जो कि श्रीमान जिलाधिकारी महोदय के नाम है जिसमें आगरा में जो कालाबाजारी चल रही है खाद्य विभाग के अंदर जो राशन डीलरों के द्वारा जो कालाबाजारी की जा रही है जिसमें आगरा के जिला पूर्ति अधिकारी और क्षेत्रीय खाद्य अधिकारी ये सब मिले हुए हैं। प्रत्येक यूनिट पर सरकार द्वारा पाँच किलो अनाज दिया जाता है जिसमें दो तीन किलो गेहूँ और दो किलो चावल। राशन दुकानदार एक किलो चावल को काट देता है और गरीबों का एक किलो पर यूनिट ये बचा रहे हैं। एक दुकानदार पर छः से सात सौ राशन कार्ड होते हैं। अब एक यूनिट कितने यूनिट होते होंगे, ये बहुत बड़ा कालाबाजारी है जिसकी मांग करने के लिए आज हम जिलाधिकारी महोदय के यहाँ उपस्थित हुए हैं और अपना ज्ञापन दिया है और इस पर कार्रवाई करेंगे। उन्होंने आश्वासन भी दिया है एडीएम साहब ने कि ज़रूर हम इस पर कार्रवाई करेंगे और हम आ, मीडिया से भी ये गुजारिश करना चाह रहे हैं कि गरीबों से जुड़ा, जुड़ा मामला है, इसमें मीडिया भी बढ़ चढ़ करके हिस्सा ले, अन्य दल या अन्य कोई सामाजिक संगठन है वो भी बढ़ चढ़ के हिस्सा ले, क्योंकि ये तो अधिकारियों ने भाई साहब वो गदर मचा रखा है, वो गदर मचा रखा है कि इनके संरक्षण में ये सारा काम हो रहा है। मैं पुनः निवेदन करना चाहूँगा सभी साथियों से, पत्रकार भाइयों से और सभी जो संगठन है उनसे भी मैं ये प्रार्थना करना चाहूँगा कि ये कालाबाजारी रोकने में हम लोगों का साथ कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।